हे गाइस, ये है मेरे भैंस का बच्चा जो कि जिसके लिए हमने mohara ये बनाया है। मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखाऊंगा किस तरह से बनाना है एक एक स्टेप को। आप देख सकते हैं इस तरह का जो होता है ना, जो आप दुकान से रेडीमेड ख़रीदते हैं, बना हुआ रहता है, तो इसी तरह का कुछ रहता है, यहाँ पे बांधने के लिए रहता है। तो ये अगर आप नहीं जानते हैं कैसे बनाते हैं ना, तो गारंटीड एक एक स्टेप बताऊंगा, आप ज़रूर बनाना सीख जाएंगे। बस वीडियो को ध्यान से देखना होगा। तो चलिए हम जानते हैं कैसे इसे बनाते हैं।
हे गाइस, ये है रस्सी जो कि मैंने पगहा बनाने के लिए परचेज़ किया है, mohra banane के लिए। राजस्थान में शायद mohra बोलते हैं पगे को, अपने यहाँ तो पगहा बोलते हैं। अगर आप राजस्थान से हैं तो ज़रूर कांटेक्ट करिएगा हमसे, ज़रूर कमेंट में बताइएगा। और ये है रस्सी जो हमने हाल ही में परचेज़ किया, अभी अभी जस्ट परचेज़ किया है mohra banane के लिए। एक्चुअली क्या है ना कि मेरे जो भैंस का बच्चा है उसका जो पगहा है वो टूट चुका है, तो मुझे लगा अभी नया कर देना चाहिए। तो मुझे पता था कैसे बनाते हैं, इसलिए मैंने केवल ये रस्सी बस ख़रीदी है और इससे मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखाने वाला हूँ कैसे बनाना है। और मैं आपको बता दूँ कि जब आप ये रस्सी परचेज़ करने जाएँ तो आपको कुछ चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है, जिसके बारे में बता दूँ। ये देखिए रस्सी जो है आप देख सकते हैं बिल्कुल नरम है, नरम क्वालिटी का है। तो जब भी आप रस्सी परचेज़ करने जाएं, ख़रीदने जाएं, तो आप नरम रस्सी ख़रीदें, मतलब बिल्कुल सॉफ्ट हो, मुलायम हो, ताकि आपके पशुओं को नुकसान ना पहुंचे। चूँकि पता है प्लास्टिक की रस्सी से घाव हो जाता है उनके गर्दन पे। तो आप जब भी परचेज़ करें बिल्कुल मुलायम परचेज़ करें। जब आप mohra banana सीख जाएंगे काफ़ी अच्छी बचत करेंगे। चूँकि जब मैं अभी अभी इसे परचेज़ करके लाया हूँ तो मुझे इसके बारे में अच्छी बात ये पता चली कि देखिए वहाँ पे एक पगहा भी बना के इसी, इसी पग, इसी डोरी में, इसी रस्सी में एक पगहा बना के रखा था। मैं उसका रेट पूछा तो वो बताया मुझे अस्सी रुपये का एक है, जबकि इसे मैं किलो में पूछा कि कितने का है तो दो सौ रुपये किलो बताया उन्होंने। तो इस तरह से दो सौ रुपये में चार पगहा रेडी कर पाते हैं अगर आपको mohra banana आता है तो। लेकिन वहीं अगर आपको नहीं बनाना आता तो दुकान से अगर पगहा परचेज करते हैं एक सौ साठ रुपये में दो ही मिलेगा। लेकिन अगर आप बनाना सीखते हैं तो डेढ़ सौ रुपये में आपको तीन बन जाएगा, आपका तीन तीन रेडी हो जाएगा। अगर आप नहीं बना पाते हैं तो इस तरह से आपको डेढ़ सौ रुपये में मात्र दो ही मिलेगा। इस तरह से अच्छी खासी बेनिफिट आपको मिल जाएगी अगर आप बनाना सीख जाएंगे। एक पगे के ऊपर कम से कम आपको बचत होगी और तीस रुपये की। तो इस तरह से मैं आपको ज़रूर सजेस्ट करूंगा कि बनाना सीख जाइए और जब भी आप दुकान पर जाइए परचेज़ करने तो रस्सी परचेज़ करके खुद ही बना लीजिए, ठीक। तो चलिए जानते हैं कैसे बनाना है हमें। और मैं बिल्कुल लाइव दिखा रहा हूँ आपको एक एक स्टेप, और मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि आप ज़रूर बनाना सीख जाएंगे अगर आपको ए बी सी डी भी इसका नहीं पता है तो। तो आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, बस यही एक रिक्वेस्ट है मेरी आपसे। नहीं आएगा तो आप हमें कमेंट में बताइएगा, हम आपको दूसरा वीडियो लाएंगे। पर मैं पूरी गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आप इसी वीडियो में हंड्रेड वन परसेंट सीख जाएंगे, पूरी गारंटी है, मेरा पूरा दावा है, क्योंकि मैं इतने अच्छे क्वालिटी से बताने वाला हूँ। तो आप देखिए ये जो रस्सी है ये टोटल सोलह हाथ का है।
मतलब आप यूँ समझ लीजिए कि आठ मीटर करीब। तो सोलह हाथ की रस्सी आपको लेना है, आठ मीटर का जो जिसकी लंबाई है इस तरह से। तो हमने ये रस्सी लिया है जो कि सोलह हाथ का है, आठ मीटर समझ लीजिए। सिंगल सिंगल रस्सी आठ मीटर होना चाहिए, जिसको आप डबल करेंगे इस तरह से। और इसका ये जो कट पार्ट है ना दोनों, उसको एक साथ में करेंगे और यहाँ पर सिंपली गट्ठी मारेंगे। गट्ठी कैसे मारना है, यूँ राउंड करेंगे ऐसे, और इसके बीच से, बीचों बीच से निकाल के बस सीधा आपको टाइट कर देना है। देखिए थोड़ा ये इधर से हो गया, अभी मैं इसको ढीला करके किनारे लाता हूँ। इसे कानी बोलते हैं शायद, अभी मुझे याद आ गया। तो ये कानी है, एक कानी तैयार हो गया एक तरफ का, और मुझे दूसरा तैयार करना है। अभी दूसरे से पहले मुझे बीच का तैयार करना होगा, तो मैं इसे थोड़ा किनारे ले आ देता हूँ। आपको भी किनारे ही रखना है और बहुत अच्छे से टाइट कर देना है, ठीक। दिखने में बहुत ही अच्छा लगे ताकि देखिए बिल्कुल रेडीमेड की तरह मैं आपको बना के दिखाने वाला हूँ। ये देखिए एक कानी तैयार हो गई। अभी करना क्या है आपको, बस एक हाथ यहाँ से नापना है, यहाँ से पकड़ना है, एक हाथ नापना है। और मैं आपको बता दूं, एक हाथ से ज़्यादा आप आठ, एक हाथ यहाँ तक के लेना है, यहाँ थोड़ा बड़ा होना चाहिए आधा, ये यहाँ कोहनी से थोड़ा ऊपर यहाँ तक आठ अंगुल, ठीक, कोहनी से आठ अंगुल ज़्यादा लेना है, इतना बड़ा लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको पकड़े रहना है, जहाँ तक आप लिए हैं ना यहाँ तक पकड़े रहिए। और यहाँ पे ऐसे चार अंगुल पर अपना जो चारों फिंगर हैं ऐसे रख लीजिए, इस पे चारों फिंगर पर रख लीजिए। और इस किनारे वाला जो रस्सा है ना, इसको यहाँ पे इसको प्रेस कर लीजिए, आप दबा के रखिए ताकि उधर का इधर ना आए। इस साइड से आपको खींचना है, इधर से, ये बड़ा है चूंकि इस साइड, तो इधर खींचना है, और किनारे वाले को तो इस तरह से आपको खींचना है। इसको दबा के रखिएगा ताकि ये इधर ना आए, चूँकि ये गड़बड़ हो जाएगा, ये पूरा सेट है ना, बराबर है दोनों, तो इस तरह से। और हाँ, आपको इस तरफ से खींचना है, ठीक, तो इस तरह से आप खींचेंगे। और यहाँ पर आपको एक बीते रखना है, ये वाला जो है ना, सिर्फ एक बीता रखना है। आप देख सकते हैं एक बीता है, नापेंगे तो थोड़ा ज़्यादा है, तो एक बीते से ज़्यादा ही रखना है ऐसे। और इस तरह से आपको ये देख सकते हैं, आप बिल्कुल लाइव देख रहे हैं, आप आपको नहीं समझ में आ रहा है, ऐसा हो नहीं सकता, तो बिल्कुल इस तरह से करना है। उसके बाद ये आप देख रहे हैं ना, ये औंठे से आपको इस तरह लाना है, औंठे से आप उठाकर इस, इस तरफ लाना है और इसको नीचे से उठाना है, आपको ऊपर ले जाना है इस तरह से, औंठे के बीचों बीच, औंठे और फिंगर के बीचों बीच में, समझ रहे हैं आप। मैं वापस से करके दिखा देता हूँ। देखिए ऐसे कुछ इस तरफ था ना, ऐसे था, ठीक, ऐसे, ठीक है ना। तो आपको करना क्या है, ये जो है इसको औंठे से दबा के ऐसे इस तरफ लाना है, इस पघे के ऊपर से ऐसे, और इसको औंठों, औंठे और फिंगर के बीच में ले जाना है ऐसे, ठीक। अब बची आपकी ये रस्सी जो कि छोटी वाली है ना, एक बीता लिया था, इसको आपको औंठे में डालना है। देखिए ये इस औंठे निकालना है और जिसमें औंठा था उसमें डालना है, बस आपका एक गांठ तैयार हो गया। और टाइट कर देना है इसे, ठीक।
मैं टाइट कर देता हूँ। चार तीनों को बराबर कसना है बारी बारी से, इस तरह से। तो mohra का हमारा एक गांठ तैयार हो गया और मैं आपको इस तरह इस तरफ से दिखा देता हूँ। कुछ इस तरह से गांठ पड़ी है, जैसे बिल्कुल रेडीमेड वाला होता है वैसे ही है। तो इस तरह से आपको कस लेना है। तो एक गांठ मेरा तैयार हो गया। ये है कानी और इसमें आपको ये वाला डालना है। उससे पहले आपको दूसरा गांठ रेडी करना है। तो दूसरा गांठ बनाने के लिए यहाँ पर आपको इतना, मतलब एक बित्ता से ज़्यादा, जितना आपने ये लिया था उतना ही आपको ये लेना है, एक बित्ता से ज़्यादा, ठीक, एक बित्ता से थोड़ा ज़्यादा। हमने एक बित्ता यहाँ नापा, उसके बाद यहाँ तक ले लिया, ठीक। अब यहाँ पे आपको फिंगर रखना है और नीचे दोनों उंगली के बिल्कुल सेम प्रोसेस है पिछले गांठ की तरह। यहाँ से आपको इस तरह की रस्सी को खींचना है और ये वाला जो खींचना है आपको ज़्यादा खींचना है। पहले तो आपने एक उंगली के बराबर लिया था, सॉरी एक बीता तक करीब। अब इसको आप वही सेम प्रोसेस ऊपर उठाओ, सेम प्रोसेस और ऊपर उठाओ। तो यहाँ पे एक हाथ, ये देख सकते हैं ना, कोहनी से आठ अंगुल ज़्यादा यहाँ तक लेना, जितना कि आपने पहले ये वाला लिया था, ये बड़ा वाला, ठीक, गांठ वाला, तो उतना ही इसको भी लेना है, नीचे निकालना है। देखिए ये ऐसे कुछ था मेरा फिंगर, देखिए हमने ऐसे कुछ रखा था ना, चारों उंगली के ऊपर से हमने ये दो गांठ ले गया, इसको ऐसे ऐसे खींच लिया हमने, ये बड़ा सा, ठीक, और एक हाथ से आपको थोड़ा ज़्यादा लेना है इस तरफ से और ऐसे करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, प्रोसेस सेम है, ठीक, इसको आपको औंठे से इस तरफ लाना है, ठीक, औंठे से इस तरफ लाना है और इसको आपको ये ऐसे ले जाना है, औंठे और फिंगर के बीच से ऐसे, ठीक। अब आपको करना क्या है, ये जो रस्सी है ना, ये वाली, औंठे जहाँ से जिस जहाँ से औंठा गया है ना आपका, उस औंठे को निकालना है और इसको उसी औंठे में डाल देना है। देखिए इस तरह से हमने किया। बस टाइट कर देना, तीनों को बराबर बराबर टाइट करना है, ठीक, तीनों को बराबर बराबर टाइट करना है, खींचना है, इससे आपकी गांठ बहुत ही अच्छी पड़ेगी। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि हमने किस तरीके से बताया है कि ये गांठ आपको कैसे देनी है, ठीक। उसके बाद टाइट कर लेना है, आपकी गांठ रेडी हो जाएगी। और इस तरह से हमने टाइट कर लिया है, ठीक। तो ये आपकी गांठ पड़ गई है अच्छे से, इस तरह से बिल्कुल सेम टू सेम यहाँ पे भी गांठ पड़ा है। मैं थोड़ा अच्छे से कस लूँगा तो ऐसे ही हो जाएगा। तो ये आपका रेडी हो गया, ठीक। तो ये है आपका इस तरह से पगा रेडी हो गया। अब आपको करना क्या है, देखिए ये एक कानी ये है आपका गांठ वाला और दूसरा लंबा वाला कानी ये है आपका, ठीक। और इस ये जो बचता है तीसरा वाला, इसमें आपको इस भाग को, ये जो लंबा बचा है ना, इसको तीसरे वाले में डालना है जो सबसे छोटा है, इसमें डालेंगे यूं और निकाल लेंगे आप, ठीक।
इस तरह से, और आपका पगहा रेडी हो गया। अब देखिए बिल्कुल सेम टू सेम रेडीमेड की तरह है, आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक।